तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल में जो प्री इंस्टॉल samsung का जो कीबोर्ड होता है उसके कुछ ऐसे हिडन फीचर, अगर आप उसको यूज़ करेंगे डेफिनेटली आपको बहुत मज़ा आएगा samsung keyboard को यूज़ करने का। तो ये कीबोर्ड के जो नए फीचर है या बोल सकता है हिडन फीचर है वो बताने वाला हूँ आपको। ये फीचर शायद ही बहुत कम लोगों को पता होंगे दोस्तों। अगर आपको नहीं पता है तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। और आपको पता भी है तो भी आप वीडियो देखा है, शायद हो सकता है जो आपको वीडियो जो आपको फीचर्स पता है शायद वो फीचर नहीं है, कुछ अलग है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, आप तो समझ पाएंगे क्या नए फीचर बताने वाला हूँ, क्या हिडन फीचर बताने वाला हूँ। एक्चुअल में जो हिडन फीचर है कैसे आप उनको यूज़ कर पाएंगे अपने मोबाइल में दोस्तों। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों सबसे पहले फीचर के लिए चलते हैं अपन। यहाँ पर मैं व्हाट्सअप खोल लेता हूँ, व्हाट्सअप पे कोई भी चैट पे चले जाता हूँ। तो सबसे पहला फीचर है वो है स्टिकर, या बोल सकते हैं आप यहाँ पर स्टिकर को सेंड कर पाएंगे कैसे। like मैंने यहाँ पर लिखा, जैसे मान रहे हैं मैंने यहाँ पर लिखा, यहाँ पर लिखा मैंने गुड, तो आप देखेंगे यहाँ पर प्री डिफाइंड आपको फ्री ये स्टिकर्स मिल दिख रहे होंगे आपको। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। जैसे मैंने यहाँ पर गुड लिखा है तो गुड मॉर्निंग से रिलेटेड आपको इतने सारे मिल जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ गुड मॉर्निंग लिखना है तो गुड मॉर्निंग लिख लीजिए, तो गुड मॉर्निंग से रिलेटेड आपको वहाँ पर बहुत सारे प्री डिफाइंड ये आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप कैसे इसको इनेबल कर पाएंगे इन स्टिकर्स को, आप जैसे मैंने हेलो लिखा तो आप देखो दिख रहा होगा ये हेलो से रिलेटेड यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करेंगे और ये इजीली वहाँ पर आपको सेंड हो जाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर इजीली वहाँ पर सेंड हो जाएंगे। तो सबसे पहला जो फीचर है वो है। जो दूसरा बताने वाला हूँ दोस्तों वो है टाइपिंग से रिलेटेड। अगर आपने देखा होगा यहाँ पर कुछ टाइपिंग करते हैं, जैसे like मैंने यहाँ पर बहुत कुछ टाइप कर दिया है। अब मैंने टाइप तो कर लिया, अब इनको सिलेक्ट करना है और बीच बीच में स्पेस है, यहाँ भी स्पेस है, सबको सिलेक्ट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है इन सबको सिलेक्ट करने के लिए। तो उसके लिए एक मैं शॉर्टकट बता देता हूँ, एक फीचर बता देता हूँ। like अगर आप यहाँ पर स्पेस बार को दबा के रखेंगे तो आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिलता है कर्सर कंट्रोल। अगर आप उसमें यहाँ से यूँ ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि कर्सर ईजिली कहीं भी मूव हो रहा है आपका, आप ईजिली कर्सर को मूव कर सकते हैं। बट इन सबको सिलेक्ट करना हो तो आपको एक और फिंगर को यहाँ पर रखना होगा और आप देखेंगे आप यहाँ से इसको ऐसे करेंगे तो अब ये देख सकते हैं पूरा का पूरा सिलेक्ट हो चुका है। अब सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर कट, कॉपी या जो भी आपको करना हो आप इजीली यहाँ पर कर सकते हैं। तो सेकंड फीचर था, बहुत ही शानदार फीचर है। आपको सिलेक्ट करने के लिए तो बहुत छोटा पैराग्राफ है, कुछ बड़ी चीज़ हो तो उसके लिए भी बहुत शानदार फीचर है। जो तीसरा फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों वो है, अगर आप अपने मोबाइल, अगर आप किसी को चीज़ में मान लीजिए अगर आप अपने मोबाइल में बार बार अपना मेल आईडी भेजते हैं या एड्रेस किसी को सेंड करते हैं तो बार बार आपको अपना एड्रेस लिखना रहता होगा, फिर आप सेंड कर सकते हैं। बट आप इसमें एक ऑप्शन इनेबल कर सकते हैं, उसमें अगर आप एक शॉर्टकट कीवर्ड बना लेंगे, उस कीवर्ड को जैसे ही लिखेंगे तो like जैसे मैंने यहाँ पर अपना ईमेल के लिए मैंने एक कीवर्ड बना लिया, मेरा रेडिफ मेल की जो आईडी है मैंने उसके लिए सिर्फ रेडिफ लिखूंगा तो आप देखेंगे सजेशन में मेरे को मेरी आईडी दिख रही होगी बीच वाले में, और मुझे सिंपली उस पर क्लिक करना और मेरी आईडी ऑटो पेस्ट हो जाएगी और मैं कहीं भी उसको सेट कर सकता हूँ। यहाँ पर आप कुछ भी कर सकते हैं, like अपना एड्रेस या जो भी आप करना चाहते हैं तो उसको ऐड कर दीजिए और उसके बाद आप उसको यूज़ कर पाएंगे। कैसे, तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है आपको थ्री डॉट में। थ्री डॉट में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग में, samsung keyboard की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है स्मार्ट टाइपिंग वाले ऑप्शन पे और यहाँ पर आप देखेंगे थर्ड नंबर पे आपको ऑप्शन मिल रहा है टेक्स्ट शॉर्टकट्स। आप जैसे ही उस पर जाएंगे तो पहले ही मैंने अपना एक शॉर्टकट क्रिएट करके रखा हुआ है जो कि मैंने बताया। अगर आपको यहाँ पर ऐड करके क्लिक करना है तो लाइक मैंने यहाँ पर लिखा है ऐसे, जैसे ही मैं ऐसे लिखूँ तो वहाँ पर मेरा नाम आ जाए Sunny अरोरा, ठीक है। अब ये मैंने यहाँ पर इसको फीड कर दिया और ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद अब मैं आऊँगा टाइपिंग पे। टाइपिंग पे आने के बाद मैं पूरा यहाँ से पहले तो डिलीट कर दूँ। अब जैसे ही मैं यहाँ पर ऐसे लिखूँगा तो आप देखेंगे सेकंड नंबर पे ऑटोमेटिक मेरा नाम वहाँ दिख रहा होगा। सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये वहाँ पर आ जाएगा। तो ये होता है, ये होता है टेक्स्ट शॉर्टकट, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। ये तो बहुत छोटा सा है। अगर आप एड्रेस डालना चाहते हैं, एड्रेस बड़ा होता है, बार बार टाइप नहीं करना चाहते हो, तो आप उसको एड्रेस पे लिख के और अपना एड्रेस टाइप कर दीजिएगा और आप वहाँ पर इसको यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर मुझे लगा। दोस्तों चौथा जो फीचर है उसमें आप GIF keyword का यूज़ कर सकते हैं, वो भी samsung के कीबोर्ड के अंदर ही। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप देखेंगे राउंड सर्कल तो जो रखा है आपको उसको दबाना है। यहाँ थ्री डॉट में जाना है तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा होगा, आप देखेंगे यहाँ पर थ्री डॉट्स करके आपको यहाँ पर सॉरी ये मिल रहा होगा GIF keyword लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक करेंगे तो ये GIF keyword enable हो चुका है और ये आपको दिख रहा होगा इतने सारे ये आ चुके हैं। यहाँ पर प्री डिफाइंड आपको thanks, fun, thumbs इतना कुछ यहाँ पर लिखा होगा, ट्रेंडिंग ये सब आ गए। अगर आपको कोई सर्च भी मारना है तो ये सर्च के लिए ऑप्शन दे रखा है, आप यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे तो लाइक किसी को गुड मॉर्निंग के लिए आपको भेजना है तो गुड मॉर्निंग लिखेंगे तो गुड मॉर्निंग से रिलेटेड आपको सारे ये GIF मिल जाएंगे। तो आपको किसी भी GIF को भेजना है तो सिंपली उस पर क्लिक करेंगे और वो डाउनलोड होने के बाद डायरेक्ट सेंडिंग पे आ जाएगा। ये GIF keyword आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, सिंपली आपको इनेबल करना है और वहाँ से आप इसको सेंड कर सकते हैं। आप देख रहे हैं आ गया है और ये सेंड हो जाएगा, जो कि कमाल का फीचर है दोस्तों। उसके बाद जो एक और फीचर है दोस्तों वो भी बहुत शानदार है। उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ टाइपिंग कर लेता हूँ, तो उसको आप करेंगे तो उसके बाद मज़ा आएगा। यहाँ पर जाना है आपको इस वाले आइकन पे। यहाँ जाने के बाद ये जो आइकन, ये जो टैब है दोस्तों, इसको टूल बार टैब बोलते हैं। उसके बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट में। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टेक्स्ट एडिटिंग करके। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ सेलेक्ट करने के लिए आ रहा है, यहाँ एरो आ रहा है। आप एरो से करेंगे तो ये कर्सर मूव भी हो रहा है। ये कहीं कहीं कभी कभी टाइपिंग के लिए ईजी के लिए बहुत शानदार फीचर होता है। तो आपको यहाँ पर कोई चीज़ को सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करने के लिए आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना है और जिस तरफ से आपको क्लिक करना है वहाँ से आप इसको मूव करते जाएंगे तो वहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा। और साइड में देखेंगे आपको ऑप्शन भी मिल रहा है कट, कॉपी, पेस्ट। आप यहाँ से इसको कट कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं और सिलेक्ट ऑल करना चाहें तो सिलेक्ट ऑल भी कर सकते हैं। और अगर आप इन दो इसका यूज़ करना चाहें तो यहाँ से करेंगे नेक्स्ट और लास्ट, यहाँ से मतलब आप यहाँ से फर्स्ट उस पर पहुँच जाएंगे और यहाँ से लास्ट आपकी जो भी टेक्स्ट पे होगा तो वहाँ पहुँच जाएंगे, जो कि कमाल का फीचर है दोस्तों।
उसके बाद मैं बताने वाला हूँ दोस्तों, ये टूल बार आपको दिख रहा है, ये जो टूल बार आ रहा है, अगर आप चाहते हैं कि टूल बार आपको ना दिखे और आप इसको हटाना चाहते हैं तो उसके लिए जाना है आपको सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर स्टाइल एंड लेआउट में। स्टाइल एंड लेआउट में जाके आपको ये मिल रहा है कीबोर्ड टूल बार, ये आपको दिख रहा होगा। आप जैसे कीबोर्ड टूल को हटा देंगे तो ये कीबोर्ड टूल बार वहाँ से हट जाएगा। तो आप देखेंगे इसके लिए तो कीबोर्ड टूल बार अब हट गया है। सिंपल ही आपको प्री डिफाइंड टेक्स्ट ही आ रहा है तो वो आ नहीं रहा है, बट वो बहुत शानदार फीचर है, मुझे बहुत अच्छा लगता है वो, तो मैं उसको इनेबल कर लेता हूँ। तो अब उसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, उसको इनेबल करने के लिए आपको अब उसको सेटिंग में ही जाना पड़ेगा, मोबाइल की मोबाइल की सेटिंग में जाके अंदर से उसको इनेबल करना पड़ेगा, तो ही वो इनेबल होगा। अब तो लैंग्वेज एंड इनपुट में जाके यहाँ पर जाना है samsung keyboard में, on screen keyboard, Samsung keyboard, then यहाँ पर स्टाइल एंड लेआउट, और इसको यहाँ से अब इनेबल कर दिया है। जो उसके बाद मैं फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों वो है हाई कंट्रास्ट फीचर। आप इसको कलर से कंट्रास्ट कर सकते हैं, लाइक अभी देख रहे हैं मेरा यहाँ पर कीबोर्ड ऐसा हो रहा है, आप इसमें ऐड करना चाहें कुछ अलग से, आप इसको कंट्रास्ट करना चाहें तो कंट्रास्ट कर सकते हैं, ये वाला करना चाहिए ये कर सकते हैं, यह करना चाहिए कर सकते हैं, और यह चाहे तो आप ये कर सकते हैं, मतलब इसमें थीम अपने हिसाब से इसको ऐड कर सकते हैं, जो भी कमाल की सेटिंग है। उसके बाद दोस्तों जो बताने वाला हूँ वो है बहुत कमाल का फीचर, वो है ट्रांस आपको जो टाइपिंग से रिलेटेड। दोस्तों होता क्या है, हम जैसे इंग्लिश में टाइप करना है और हमें हिंदी में वहाँ पर टाइप करना हो, जैसे मान लीजिए इंग्लिश में टाइप करके और वहाँ जो लिखे हिंदी में लिखे या आपकी जोन सी भी लैंग्वेज में आपको लिखना हो तो वो कैसे करें, तो इसके लिए कमाल का फीचर यहाँ पर दिया गया है samsung keyboard में। उसके लिए आपको उसको इनेबल करना रहेगा। लाइक मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ हिंदी में टाइप करके, तो ये मैंने हिंदी में कर लिया है, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ जैसे Sunny, तो आप देखेंगे वहाँ इंग्लिश में टाइप, हिंदी में टाइप होता रहा है Sunny. मैं यहाँ लिख रहा हूँ इंग्लिश में, बट वो वहाँ पर हिंदी में टाइप हो रहा है। तो ये होता है ट्रांसफ़र। इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, ये जो फीचर दिख रहा है आपको, ये देखेंगे ए करके बना हुआ, आपको इसको इनेबल करके रखना है, तो इसको इनेबल कर लेना है। इसके लिए पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जिस लैंग्वेज में करना है उस लैंग्वेज को आपको यहाँ पर अपनी कीबोर्ड में इनेबल करना है। उसके लिए जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद सबसे ऊपर जाना है लैंग्वेज एंड आपको टाइप में। यहाँ पर जैसे मैंने हिंदी और पंजाबी कर रखा है, आपको जिस लैंग्वेज में करना है उस लैंग्वेज को आपको यहाँ पर मैनेज में करके उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर कीबोर्ड में आएंगे। कीबोर्ड पे आने के बाद आपको पहले वो ऐसी लैंग्वेज मिलेगी आपको, लाइक जैसे पंजाबी करेंगे या हिंदी करेंगे तो आपको वहाँ पर ऐसा लैंग्वेज मिलेगा। हिंदी कर लेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा, और आपको इंग्लिश टू हिंदी करना है तो आपको ये वाला जो ऑप्शन मिल रहा है आपको उस पर क्लिक करना होगा। फिर आप, आप इंग्लिश में टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिक वहाँ हिंदी में टाइप होने लगेगा। तो ये ऐसे वर्क करता है वाला फीचर, जो कि कमाल का फीचर जो कि मुझे लगा, तो मैंने आपको बताया दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सबसे लास्ट फीचर बताने वाला हूँ, वो भी बहुत कमाल का है दोस्तों, टाइपिंग के लिए बहुत काम का है। अगर आप कोई भी ऐसा वर्ड टाइप करना चाहते हैं जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से टाइप करना चाहते हैं, लाइक इजीली स्वाइप करके, लाइक मैंने अपना नाम लिखा, आप देखेंगे कितनी ईजी तरह से लिख लिया मैंने Sunny. सिंपली आपको ऐसे जो भी आपका नाम है आपको, या जो भी आपको टाइप करना है आपको वहाँ पर ले जाना है। लाइक जैसे Subscribe my channel, तो आपको S U B C R I B E आपको ऐसे करके सब जगह लेके जाना होगा, तो ये ऑटोमेटिक वहाँ पर टाइप होता जाएगा स्वाइप करके, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। दोस्तों उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, आपको कौन सा फीचर या कौन सा हिडन फीचर आपको अच्छा लगा इस मोबाइल का, तो इस samsung keyboard का, तो मुझे कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताएं। और अगर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहते हैं या नया टॉपिक बताना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके टॉपिक पर मेरी नेक्स्ट वीडियो बना सकूं दोस्तों, और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.